नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बहुती खास जानकरी देने वाले हैं दोस्तों हर व्यक्ति अपने जीवन में कामया भी पाना चाहता है मान सम्मान पाना चाहता है धन दौलत एकत्रित करके अपने परिवार को शुक, समर्दी, पुशिया और एस्वर्य परदान करना चाहता है लेकिन दोस्तों अधितर लोग बहुत मेहनत करते हैं बहुत मेहनत करने के बाद भी ये सब्सक्राप्त नहीं कर पाते हैं इसलिए दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको एक छोटा सा ऐसा उपाय बताएंगे जिसे अगर आपने कर लिया तो ये सभी चीजे धन, सम्मान, सुक्सम्रदी, प्रतिष्ठा, आधि सब को सहज रूप सही आपको मिल जाएगा सुरे देव को जल चड़ाने वाले लोटे में डाल देए एक छोटी सी चीज मिलेगा धन, मान सम्मान, नौकरी, व्यापार में उनती, पित्र का सहयोग और रोगों से भी मुक्ति सुरे देव को जल चड़ा दिया, तो समझ लीजिए कि ये सभी चीजे आपकी जोली में खोदिया कर जाएगा आपको फिर जीवन में कभी भी किसी प्रकार की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा दोस्तों बैसे तो सुरे देव को प्रते दिन ही जल चड़ाना चाहिए, लेकिन अगर आप प्रते दिन सुरे देव को चोल लोटे से जल नहीं चड़ा सकते हैं, तो आप रभीवार रभीवार के दिन ही आप लोटें से सुरे देव को जल चड़ाया करें दोस्तो सुरदेव की दो संताने हैं एक यम्राज और एक शनी देव ऐसा कहा जाता है कि जिन किसी व्यक्ति के उपर भी सुरदेव की करपा हो जाती है उन सभी को धन्मान संबान के साथ साथ इन दोनों का भी आशिरवाद मिल जाता है क्योंकि उनके पिता का आशिरवाद होन या फिर मिर्ति उसका पीछा करेगी दोस्तों अगर आपने सूरदेव को जल दिया तो आपको यम देवतार से भी कोई खत्रा नहीं और साथ ही साथ सनी देव का भी आपको पूर्ण जहीओं को मिलता है इसलिए दोस्तों आपको हमारे दुवारा बताएगे ये छोटी सी चीज दोटे में डाल करके सूरदेव को जल अवश्य देना चाहिए हम आपको उस चीज के बारे में बताएं या उस उपाए के बारे में बताएं उससे पहले दोस्तों कमेंट बोक्स में एक बार जय बजरंग बली अवश्य लिख देना दो दोस्तों विदी विदान से करना ही बहुत जरूरी होता है, क्योंकि दोस्तों अगर आप कोई भी उपाए विदी विदान से करते हैं, तभी आपको उसका पूर्ण फल मिलता है, अगर बिना विदी के कोई भी किया गया उपाए, आपको कभी भी फल नहीं देता है, और कभी- कमेंट बोक्स में जय बजरेपली लिखें और वीडियो को जादा से जादा शेयर करें ताकि सभी लोगों का बला हो सकते। लिगवेद के अनुसार सूरदेव में पापों से मुक्ती दिलाने, रोगों का नाश करने, आयू और सुक में वर्दी करने वा गरीबी दूर करने की अपार सकती है। इसलिए जो भी जातक नित्य सूरदेव को जल चड़ाता है या रविवार के दिन सूरदेव को जल चड़ाता है, उसको यह सभी सहजी मिल जाता है, उसे कभी भी गरीबी का सामना नहीं करना पड़ता है। तो आप बाजार से खंड़तार जरूर लेक्या है। इसमें चाया थोड़ा सा ही डाले, लेकर गंगाजल अवश्य डाले। इसके बाद इसमें थोड़ी सी घल्दी, थोड़ी सी कुम-कुम और एक चुटकी शक्कर और थोड़े से यानि कि 21 दाने साबुत चावल के चाहिए दोस्तों खंड़ित नहीं होने चाहिए उन्हें आप डाले। आप दोस्तों बिल्कुल विशेश चीज़, तो पुष्प जो कि लाल रंके हों आप उन्हें इस जल में अवश्य डाल दे। ये सभी शामगरी लोटे में डाल देने के बाद आप सूर्य देव को ओं दोस्तों अगर किसी कारण से आकास में बादल चाय हुए है या फिर आप उस जल देने में देरी हो गई है तो भी आप सूर्य देव को पुरो दिशा की और मुक करके ही जल दें। लोटे को अपने सिर से उपर की ओर कर लें उसके बाद जल अग्वित करें और जो धारा लोटे में से गिरेगी उसमें से होते हुए सूर्य देव के दर्शन करें। उसमें से थोड़ा सा भाग अपने आखों पर और अपने मातें पर लगा लें। और हाथ जोड़ करके वही चारों और ढूंकर करके एक परकरमा करें। दोस्तों, यही वए नेम है यही वए विदी है जिसे करने से ही आपको पूरा फल प्राफ होता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में किये वर इतना ही कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिद्धर में जाते धन्यवाद, कमेंट बॉक्स में लिखते रहें, जै बजरन बलिए!